इसा यह इससे मिलतो जोलता सवाल वट आई यह स्ट्रेंज्ट्स वट आया वीकनेशेस यह इंट्रिवू में अक्सर पूछा जाता है परंतुर शुरुआत में नहीं यह इंट्रिवू के दूसरे भाग में यानि की जब इंट्रिवू लगवक 60-70% खतम हो चुका होता है तब यह सवाल पूछा जाता है यह सवाल एक बहतरी मौका है आपको अपनी परस्नालिटी के बारे में अच्छा इंप्रेशन इंट्रिवू के दिमाग पर डालने का लेकिन इस सवाल का जवाब देते समय बहुत साफधान रहने के जरूत है इस सव वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब कर ले और साथ ही घंटी वाले निशान को भी क्लिक कर ले जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे तो आईए शुरू करते हैं पहले अंडरस्टेंडिंग दा कुईस्चन पहली नजर में यह सवाल बड़ा ही हलका सा या कभी-कभी कुछ लोगों को मजाक के औरूक में दखता है लेकिन इस सवाल के पछे inTV की बहुत स्मार्ट strategy है वह यह देखने चाता है कि क्या आप अपने बारे में ऐसक्वे protective हैं क्या आप एक अन आपने बारे में जाग रुक है और तीमाशा है की आपकी अंदर कौन से गुढ़ हैं जो company आपको interview कर रही है उसमें फायदे मन्द हो सकते हैं अब आईए इस सवाल का जवाब कैसे देना है उसके बारे में बात करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले इस सवाल का जवाब देते समय आपकी आवास में clarity होने चाहिए आपकी body language के अंदर self confidence और positive thinking जरकनी चाहिए शुरुआत में आप बता सकते हैं पहले अपनी strength के बारे में और फिर आप बता सकते हैं अपनी weakness के बारे में जैसे कि आपकी strength की example हो सकती है कि मैं अपने आपको किसी भी माहौल में ढाल लेता हूं या मेहनती होने के साथ साथ में इनमानदार भी हूँ या आप कह सकते हैं कि मेरी ताकत मेरी फ्लेक्सिबिलिटी और उपरमाइंड है और ध्यान रहे कि ऐसा कहते हुए अगर आप कोई एक्जामपल बता सके तो आपके उत्तर में चार चान लग जाएंगे जैसे मैं आपको ए इस और नोबिल कंपनी में सर्विस मैनेजर की रूप में काम कर रहा हूं सब मैने जब ये कंपनी तीन सार पहले जोईन करी थी तो बहुत सारी नेगेटिविटी चारत रख थी इंप्लॉईस भी खुश नहीं थे और कस्मर्स तो लगातार कंप्लेंड करते ही रहते थे तो मैने सबसे पहले एक open माइंड से सभी कश्मर्स की कंप्लेंड को सुना उन्हें नोड किया इसी के साथ ही जो मेरे जूनियर्स या कोलीग्स या टीम MEMBERS थे उनकी भी मैंने शिकायते को बड़े ध्यान से सुना और उन्हें नोड किया जहाँ जहां पर मैं खुद सल्यूशन प्रोवाइड कर सकता था या मैं टॉप मेरेमेंट से कुछ solutions पा सकता था मैंने ओ solutions पाए और उनको implement किया बहुत जल्दी ही माहौल बदल गया और सुधर गया इसकी वज़े से clients भी खुश हो गए और employees में भी motivation का level बढ़ गया इससे हमारी sales भी बढ़ गए और हमारी टीम एक मजबूर टीम की रूप में सामने आई अब बात करते हैं weaknesses के बारे में अगर आप अपनी weakness बताएंगे कि मुझे सुबह उटने में बहुत तखलीफ होती है तो उसी वक्त इंटिवर समझ जाएगा कि यह भई यह तो office time से पहुंचेगा ही नहीं या आप कुछ ऐसी weakness बताएंगे जो कि खतरनाक है कि मुझे smoking बहुत अच्छी लगती है तो वह समझ जाएंगे कि यह थोड़ा सा किसी आदत से मजबूर हो सकता है तो इसलिए बहतर है कि आप अपनी वह weakness के बारे में बताएं जो एक तरह से आपकी strength भी है जैसे कि आप कह सकते हैं कि मैं बहुत यादा quality conscious हूँ परन्तु इसकी वज़े से मेरे काम को थोड़ा अधिक समय लगता है यह मैं बहुत यादा professional और strict discipline हो यह मैं अपने काम के प्रती बहुत यादा जागरुक हूँ यह आप यह कह सकते हैं कि सर मैं अपने काम से इतना अधिक जुड़ा हूँ कि मेरी personal life थोड़ी सी सफर करती है और मेरी family भी थोड़ी सी नराज रहती है इसलिए मैं अपनी work life balance को बहुत अच्छी तरह से maintain नहीं कर पाता हूँ अब आगे चलते हैं इसको यहाँ पर ही कहना काफी नहीं रही मान लीजे हम work life balance की example को continue रखते हैं तो आप कहेंगे कि मैं office में थोड़ा जल्दी पहुंच आता हूँ जिसकी वज़े से शायद अब मैं घर बहुत यादा लेट नहीं आता हूँ क्योंकि अब मैं बहुत यादा लेट सिटिंग नहीं करता हूँ इससे मेरे घर के members भी खुश हैं और इससे मेरी productivity की उपर भी कोई असर नहीं आया है दोस्तो एक खास टिप जब आप अपनी strengths गिनवाएं तो दो या तीम maximum और जब आप अपनी weaknesses गिनवाएं तो एक या दो maximum हाँ मैंने अपनी interview coaching के दौरान यह भी देखा है कि कुछ candidates किसी strength के बिलकुल विपरीद वही अपनी weakness भी बता देते हैं तो ऐसा ना करें क्योंकि इस पे आप अपने आपको contradict कर रहे हैं दोस्तों अगर आप job interview लेना चाहते हैं तो आप हमें contact कर सकते हैं हमारी एक बहुत ही reasonable fees है जिसमें हम one to one interview coaching देते हैं बस आपको करना क्या है फोन उठाइए और हमारे साथ appointment book करिए यह interview coaching हम अपने office में यह skype के दोरा भी पूरे दुनिया में देते हैं इस पे और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website careersandmarine.com को ज़रूर देखिए और अगर आप interview coaching के बारे में और अधिक tips जानना चाहते हैं तो हमारे videos में देखिए और हमारी website जिहाँ careersandmarine.com पे भी आप ब्लॉक्स पढ़ सकते हैं इस वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कर दो